तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे क्या पूछा गया है। An atom has electronic configuration two eight seven. पहले वाले पार्ट में क्या पूछा गया है, what is the atomic number of this element. तो हमें यहाँ पे इस element का atomic number पता करना है जिसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो, 287 हो। बी पार्ट में यहाँ पे क्या पूछा गया है, to which of the following elements would it be chemically similar. तो यहाँ पे नीचे कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं और जो हमें यहाँ पे ऊपर आंसर मिलेगा दोनों एलिमेंट्स को कंपेयर करके देखना है कि किसकी यहाँ पे प्रॉपर्टीज केमिकली क्या है, similar है। तो इसका मैं यहाँ पे ए पार्ट पहले कर लेता हूँ। तो ए पार्ट में यहाँ पे क्या लिखा है, what is the atomic number of element. तो जो हमें यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रखे हैं इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या रखा है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, शॉर्ट फॉर्म में कर लेता हूँ इसे। तो वो हमें यहाँ पे रखा है two plus eight plus seven, तीनों को यहाँ पे प्लस करेंगे तो वो हमारा यहाँ पे किसके बराबर होगा, atomic number के बराबर होगा। किसके बराबर, atomic number. तो atomic number हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, क्लोरीन होगा। क्या होगा ये हमारे यहाँ पे, क्लोरीन होगा। और इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था वो हमारे यहाँ पे क्या था, 287। तो इसका मतलब जो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, जो इसके यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो हमारे यहाँ पे क्या होंगे, 7 होंगे। और इसकी जो वैलेंसी होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, 1 होगी, क्योंकि यहाँ पे क्या करेगा ये एक इलेक्ट्रॉन किसी से लेके अपना जो लास्ट सेल है उसको वो कंप्लीट कर लेगा और पूरी तरीके से वहाँ पे सेटिस्फाई हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे पहले वाले में सिंपल atomic number बताना था जो कि यहाँ पे कितना होगा, 17 होगा, और उस element का नाम पूछेगा तो वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, क्लोरीन होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ बी पार्ट की। तो बी पार्ट में हमें यहाँ पे क्या बताना है, हमें यहाँ पे नीचे कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं, इन एलिमेंट्स में से जो हमारा atomic number 17 है इसमें से कौन सा केमिकली similar है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, नाइट्रोजन दे रखा है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ नाइट्रोजन, और उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लूँगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो वो हम यहाँ पे क्या लेते हैं, के एल एम एन लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नाइट्रोजन की बात कर रहा था, तो नाइट्रोजन का जो होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, 2 एंड 5। तो लास्ट ऑर्बिट में हमारे यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, 5 होंगे। और इसके यहाँ पे लास्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स थे, 7 थे। तो ये हमारे यहाँ पे केमिकली similar नहीं होगा। दूसरा element हमें यहाँ पे क्या रखा है, फ्लोरीन रखा है, तो वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ये हमारे यहाँ पे क्या फ्लोरीन है, इसका atomic number यहाँ पे 9 रखा है, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 एंड 7, 9 हो गए। और यहाँ पे लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, 7 है, और ये हमारे यहाँ पे बिल्कुल क्लोरीन से similar है, तो इसकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे क्या करेगी, मैच करेगी। तो एक तो हमारे यहाँ पे फ्लोरीन से मैच करेगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ फॉस्फोरस की, तो फॉस्फोरस लिख लेते हैं यहाँ पे। तो जो हमारे यहाँ पे फॉस्फोरस है।
इसका atomic number यहाँ पे कितना है, 15 है, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 8 10 हो गए। उसके बाद हमारे यहाँ पे कितना बचा, 5। इसका मतलब ये हमारे यहाँ पे केमिकली similar नहीं है। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, अर्गन दे रखा है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे अर्गन दे रखा है और इसका atomic number यहाँ पे कितना है, 18 है, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 8 एंड यहाँ पे लास्ट में कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा। तो इसका मतलब इसके लास्ट सेल में इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ पे कितने, 8 हैं, तो ये भी हमारे यहाँ पे केमिकली similar नहीं है। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे ये पता चलता है जो हमारे यहाँ पे क्लोरीन है जिसका atomic number 17 है, उसकी प्रॉपर्टीज हमारे यहाँ पे फ्लोरीन से मैच करेगी, क्योंकि यहाँ पे फ्लोरीन का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो भी हमारे यहाँ पे कितना है, 7 है और क्लोरीन का भी यहाँ पे क्या है, 7 है। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।